अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel happytummywithnazia। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी जो मेरी बहुत ही फेवरेट है, शायद आपकी भी फेवरेट हो। तो चलें स्टार्ट करते हैं बनाना Matar Paneer। ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, बहुत ही आसानी से और क्विकली बन जाती है घर पे। तो चलिए रेस्टोरेंट स्टाइल पे हम बनाते हैं Matar Paneer recipe। इससे पहले बनाने से पहले हम, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Matar Paneer के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ 2 टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हीट होने देते हैं, फिर उसमें मैं ऐड करूँगी 1/4 cup cashew nuts, काजू। अच्छे से इसको सौते करेंगे 30 सेकेंड्स के लिए। फिर इसमें मैं ऐड करूँगी 2 बिग Onion रफली चॉप, क्योंकि मुझे ब्लेंड करना है ये मिक्सचर को। इसको भी अच्छे से सौते करेंगे। 1/4 टीस्पून मैंने salt ऐड किया है यहाँ पर। ginger garlic मैंने साबुत ऐड किया है और 3 बड़े टमाटर मैंने रफली चॉप किए हैं। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे, सौते करेंगे और टमाटर सॉफ्ट होने तक हम कुक करेंगे। तो लिड लगा के हम इसे कुक करते हैं 1 से 2 मिनट के लिए। टमाटर यहाँ सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं इसकी फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ और इसको ठंडा होने के लिए रखती हूँ। फिर इसे मैं ब्लेंड कर दूँगी। इस साइड मैंने पैन लिया है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 3 to 4 tablespoon oil, 1 teaspoon cumin मैंने ऐड किया है। इसको थोड़ा सौते करते हैं। फिर इसमें मैं ऐड करूँगी 1 स्मॉल साइज़ Onion मैंने चॉप फाइनली चॉप करके रखा है, इसको मैं ऐड कर दूँगी। इसको सौते करेंगे, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए तो इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में मैं ले रही हूँ 1 teaspoon red chilli powder, 1/4 teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon cumin powder and 1 teaspoon coriander powder। इन सारे मसालों को अच्छे से मैं भूनूंगी, क्योंकि मसाले जब अच्छे से भुनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मसालों को अच्छे से भूनेंगे। उसमें मैं जो पेस्ट बना के रखा है टमाटर और Onion का, वो पेस्ट मैं ऐड कर दूंगी। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
क्योंकि इसमें काजू है तो ये बहुत ज़्यादा ही उड़, उड़ने वाला होता है ये मिक्सचर। तो हमें इसे ढक के बनाना है और बार-बार हमें इसे हिलाते रहना है ताकि ये नीचे बॉटम में जल नहीं जाए। Salt ऐड करूँगी 1 टीस्पून, आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें क्योंकि मैंने पहले भी अनियन में salt डाला है। अब इसे ढक के हम पकाएंगे और बार-बार इसे हिलाते रहेंगे, वरना ये बॉटम से स्टिक हो जाएगा। मैं यहाँ पर 1 cup फ्रेश मटर ले रही हूँ, इसको मैंने ऐड किया। अच्छे से मिक्स करेंगे। kastori methi 1 teaspoon, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और पनीर क्यूब्स कटे हुए हैं, इसे मैंने ऐड किया है। 300 ग्राम पनीर है। अच्छे से मिक्स करेंगे। पनीर को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। और फिर इसमें मैं ऐड करूँगी cream 2 tbsp. इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसकी gravy आप एडजस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर टोमेटो सॉस थोड़ी सी ऐड कर रही हूँ, अराउंड 1 tbsp. इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। 1 tsp garam masala. इसे मिक्स करेंगे और यहाँ मैं ऐड करूँगी हाफ कप वाटर। आपको जितनी gravy चाहिए उस हिसाब से आप एडजस्ट करें। और इसको 1 मिनट तक मैंने कुक किया है। अब ये हमारी matar paneer recipe बिल्कुल रेडी है। तो चलिए सर्विंग करते हैं। मैंने इसमें cream और कोरिएंडर लीफ से मैंने इसे गार्निश किया है। तो ये सर्विंग के लिए अब बिल्कुल भी रेडी है। आप इसे naan, पराठे और राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार की लगती है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली के साथ और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं अगली रेसिपी पे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।